यस हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल banking wallah पर। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग जो चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसका नाम है time and work, समय एवं कार्य। ठीक है, सारा कार्य समय पे हो जाता है तो जीवन में कोई तकलीफ ही नहीं रहती है। तो आज का ये सेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्यों है उसके पहले ये सवाल आप लोगों से सभी से, why time and work, time and work हमको क्यों पढ़ना पड़ता है, ऐसा क्या रीजन है कि ये चैप्टर को हम लोगों के सिलेबस में रखा गया है। आप कमेंट करेंगे, सभी स्टूडेंट कमेंट करके एक बार बताएंगे। और जितने भी स्टूडेंट है भाई एक बार ध्यान से सुन लेना बात को कि हमारी जो प्रतिज्ञा बैच छः बजे होती थी उसका टाइमिंग चेंज कर दिया गया है, अब वो बैच चार बजे होगी। आपका जो क्लास है रेगुलर चार बजे क्लास होगा होगा होगा। ठीक है, क्योंकि छः बजे से नौ बजे तक हम लोगों ने SBI PO का प्रीलिम्स एक्सपेक्टेड पेपर स्टार्ट कर दिया है। जितने भी स्टूडेंट का SBI PO का एग्जाम है उनके लिए छः से नौ बजे का सेशन रहेगा, जिसमें हम लोग फिफ्टीन मॉक टेस्ट कर रहे हैं। और जो प्रतिज्ञा है उसका टाइमिंग डेली चार बजे रहेगा, चार से आपका क्लास प्रतिज्ञा का रहेगा। ठीक है, चलो सभी को very good evening. Janvi, Seema, Shreya, Nandini, Shriman, बहुत बहुत गुड इवनिंग आप सभी को। ठीक है, एंड वन मोर थिंग, एक और इंपॉर्टेंट बात, कल हम लोग सुबह दस बजे स्टार्ट करने वाले हैं अपना नेक्स्ट चैप्टर परसेंटेज। कल सुबह दस बजे गोल बेच में टाइम पर पहुंच जाना आप लोग, टाइमिंग याद रखना, कल सुबह दस बजे गोल बेच में हम लोग फाउंडेशन में परसेंटेज चैप्टर स्टार्ट करेंगे और परसेंटेज के बेसिक कॉन्सेप्ट जितने भी है सब कुछ कवर करने वाले हैं। हाँ भाई, अब देख लेते हैं आप लोगों का कमेंट क्या आया। वाई time and work, इस वजह से कल मेरा छूट गया क्लास, साधना अब याद रखेंगे। हाँ, मैंने क्वेश्चन पूछा है आप सभी से, काहे time and work हमको पढ़ना पड़ता है, क्या रीजन है कि time and work को हम लोगों के सिलेबस में रखा गया है। हेलो आनंदा, श्रीमान, निखिल, साधना, सुजीत, सभी को हेलो। बताओ। आरबीआई प्रिपरेशन सक्सेस का कहना है सर आरबीआई ग्रेड बी की भी, हाँ भाई उसकी भी तैयारी कराएंगे, है ना। जैसे जैसे लग रहा है ना कि ये एग्जाम आने वाली है उसकी तैयारी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, सारी चीज़ें हो जाएगी आप लोगों के लिए। ठीक है, आनंदा आपको नहीं भूले, चलो आ जाओ यार, आप लोगों में से तो किसी का कमेंट नहीं आया कि time and work क्यों पढ़ना पड़ता है। समझो इस बात को, time and work चैप्टर पढ़ने का रीजन क्या होता है, सुनना मेरी बात को ध्यान से। अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि बीस आदमी है, बीस आदमी किसी काम को बीस दिनों में करते, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ ना आपसे, तो बताओ दस आदमी उस काम को कितने दिनों में करेंगे। अगर आपसे सवाल पूछा गया है कि बीस आदमी किसी काम को बीस दिनों में करते हैं तो दस आदमी उस काम को कितने दिनों में करेंगे, कमेंट करेंगे। चलिए फास्ट, यहाँ समझ में आ जाएगा आपको time and work क्यों पढ़ना पड़ता है। तो दस आदमी कितने दिनों में काम खत्म कर देंगे?
क्या है सवाल? 20 आदमी 20 दिनों में काम करते हैं तो 10 आदमी कितने दिनों में काम जो है वो खत्म कर देंगे? ठीक है, 10 दिन होगा आंसर। साधना का 40 दिन है, संजू का 40 दिन है, वेरी गुड, आ जाओ भाई संजू। तो क्या होता है कि 10 आदमी अगर 10 दिनों में काम करते हैं, 20 आदमी अगर 20 दिनों में काम करते हैं, तो सर 10 आदमी 10 दिनों में काम करेंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होता है ना। पहले चीज़ ध्यान रखना। सर ऐसा क्यों हो रहा है, इसका रीज़न समझते हैं हम लोग। इसमें क्या होता है ना दोस्त, पॉइंट नंबर वन लिख लेना आप लोग अगर नोट्स बनाते तो। पॉइंट नंबर वन है कि नंबर ऑफ पर्सन्स जो होते हैं, नंबर ऑफ पर्सन्स जो होते हैं वो क्या होता है, इनवर्स होता है किसके, नंबर ऑफ डेज के। नंबर ऑफ डेज के इनवर्स होने का मतलब दोस्त ये होता है कि अगर आप यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं दो से, क्या कर रहे हैं, दो से डिवाइड कर रहे हैं, तो आपको इधर मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा टू से। मतलब ट्वेंटी से टेन बनाया तो ट्वेंटी में टू का मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी डेज हो जाएगा। इनवर्स रिलेशन होता है सर नंबर ऑफ पर्सन्स और नंबर ऑफ डेज का, और ये इनवर्स रिलेशन की वजह से ये चैप्टर आपके सिलेबस में है, क्योंकि कंफ्यूजन बहुत होता है, गलतियां बहुत होती है। तो अगर कोई काम बीस आदमी बीस दिनों में करते हैं, इसका मतलब दस आदमी उस काम को चालीस दिनों में करेंगे। तो ये पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि सर नंबर ऑफ पर्सन और नंबर ऑफ डेज एक दूसरे का इनवर्स होगा। चलो एक सवाल आपसे फिर पूछते हैं, ठीक है। अगर मैं बोलता हूं कि इसको बाद में पूछते हैं, अभी एक और पॉइंट समझते हैं फिर पूछते हैं, फिर ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। सेकंड चीज, पॉइंट नंबर टू, अगर मैं बोलता हूं कि ए किसी काम को दस दिनों में करता है, ए किसी काम को दस दिनों में करता है और बी उसी काम को बीस दिनों में करता है, तो बताओ किसका एफिशिएंसी ज्यादा है, किसका एफिशिएंसी ज्यादा होगा? आप बोलेंगे सर देखो हम नादान है भले से, बट आंसर पता है हमको कि अगर एक दस दिन में कर रहा है, बी बीस दिन में कर रहा है, तो ए कम टाइम में कर रहा है, इसका मतलब ए का एफिशिएंसी ज्यादा होगा। बहुत शानदार। तो सर अगर यहाँ पर टाइम का रेशियो देखिए हम लोग, तो टाइम का रेशियो कितना बनेगा, वन एंड टू का बनेगा, वन और टू का बनेगा। यस सर। अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा, आप बोलेंगे सर इसका इन्वर्स कर दो, टू और वन कर दो। मतलब कहने का ये है कि टाइम जो है वो एफिशिएंसी का इन्वर्स होता है। टाइम जो है वो एफिशिएंसी का क्या हो जाएगा, इन्वर्स हो जाएगा। ये हमारा सेकंड पॉइंट। तो मतलब ये हो गया सर कि अगर मैं आपसे बोलता हूँ, सभी लोग कमेंट करके आंसर बताएंगे, अब अब आपकी बारी है। अगर मैं आपसे ये बोलता हूँ कि ए एंड बी जो है उनके टाइम का रेशियो आपको दे रखा है तीन और चार का, तो बताओ एफिशिएंसी का रेशियो कितना बनेगा? फास्ट कमेंट करेंगे।
अगर मैं आपसे बोलता हूं कि ए और बी के टाइम का रेशियो तीन और चार का है तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो क्या बनेगा? What is the ratio of their efficiency? ठीक है, बहुत शानदार, सभी के आंसर्स तो बहुत फास्ट आए थे यार। अब इसका आंसर भी बता दो कि अगर ए और बी के टाइम का रेशियो तीन और चार है तो इनकी जो एफिशिएंसी है उसका रेशियो क्या बनेगा? क्या बनेगा भाई रेशियो? चार और तीन। अरे वाह क्या बात है, मजा आ गया सर, एकदम करेक्ट आंसर बताया आप सभी ने, चार और तीन का बनेगा। बहुत सही, क्योंकि टाइम क्या होता है, एफिशिएंसी का इनवर्स होता है। ठीक है भैया, बहुत शानदार। एक और सवाल आप लोगों से पूछते हैं और इसमें ना लाल कलर से लिखते हैं क्योंकि मेरे को उम्मीद है आप गलत कर सकते हो। ए बी एंड सी तीन लोग हैं, इनके टाइम का रेशियो दे रखा है दो तीन और चार। बताओ एफिशिएंसी का रेशियो क्या बनेगा? What should be the ratio of their A B C के टाइम का रेशियो दो तीन चार दे रखा है तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा? लेट्स से देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आता है। जिसका भी आंसर सबसे पहले आएगा उसका नाम बोर्ड पर लिखेंगे, यहाँ पर स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा उसका नाम, ठीक है। और ये नाम हमेशा के लिए रहेगा, पीडीएफ में भी रहेगा। अगर ए बी सी के टाइम का रेशियो दो तीन चार है तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो क्या बनेगा? अरे वाह, चार तीन दो, अंजलि ममता, ये आप ही के लिए क्वेश्चन था। तो जो करेक्ट आंसर है वो आया है सबसे पहले संजू पटेल का। तो संजू आपका नाम ये हमेशा पीडीएफ में भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। संजू पटेल का आंसर सबसे पहले और करेक्ट आया था। भाई देखो ऐसी गलती बिल्कुल मत करो यार, आप लोग की अगर दो तीन चार है तो सर इसको उल्टा लिख देते हैं, चार तीन दो लिख दिया है ना। अगर आप ऐसे करोगे तो ये पाप है बहुत बड़ा। देखो दो नंबर होते हैं, इन्वर्स कर दिया कोई दिक्कत नहीं है, one by three one by four मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई फोर थ्री हो जाता है। बट अगर तीन नंबर होते हैं ना तो ऐसा नहीं कर सकते। आपका एफिशिएंसी अगर उल्टा होता है तो ये रेशियो आपका one by two, one by three और वन बाय फोर बनेगा मेरे भाई। और अगर यहाँ पर बारह से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये बनेगा छः, ये चार और ये तीन, ये आपका एफिशिएंसी का रेशियो होगा, ठीक है। Basic कॉन्सेप्ट ऑफ रेशियो याद करो, मैंने जब रेशियो आपको बताया था क्या बोला था कि रेशियो एंड परसेंटेज दो ऐसे चैप्टर है जो कभी आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे। उसका कॉन्सेप्ट एकदम स्ट्रॉन्ग करके रखो। तो इनवर्स का मतलब क्या होता है सर? अपॉन में होता है। इनवर्स का मतलब बहुत से बच्चे तो ये समझ लेते हैं कि उल्टा, उल्टा नहीं होता है, अपॉन होता है, ठीक है। तो टाइम का रेशियो अगर थ्री फोर है तो एफिशिएंसी का ratio one by three, one by four होगा, उसको सॉल्व करेंगे तो फोर थ्री बनता है। तो वैसे यहाँ पर आपका रेशियो सिक्स फोर थ्री बन जाएगा। आई होप कि ऐसी गलती आप फ्यूचर में कभी नहीं करने वाले, ठीक है, कभी नहीं करना है। छोटी छोटी सी गलतियां जो हमको बचना है और हमारा आंसर करेक्ट करना है। तो यहाँ तक तो आप सभी को समझ में आ गया होगा। दो पॉइंट अभी तक हम लोगों ने देखे है sir, number of person number of days के इनवर्स होता है एंड टाइम जो है वो एफिशिएंसी का उल्टा होता है।
यही रीज़न है time and work चैप्टर हमको पढ़ना पड़ता है, ठीक है। चैप्टर के वेटेज की अगर बात करें ना दोस्त, देखो बहुत ही ज़्यादा वेटेज मान सकते हैं इस चैप्टर का। यहाँ पर वेटेज की अगर बात की जाए तो प्रीलिम्स में आपको दो क्वेश्चन तक देखने को मिल जाते हैं और मेंस में पाँच क्वेश्चन मिनिमम हो जाते हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन प्रीलिम्स में, और इसी पर बेस्ड होता है पाइप एंड सिस्टर्न, जो कि एक और इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मतलब आपका स्कोर अच्छा खासा बन जाता है। और पता है time and work की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप क्वेश्चन बना सकते हैं, प्रैक्टिस की जरूरत होती है। जैसे कई बार क्या होता है परसेंटेज में बहुत लैंग्वेज को घुमा फिरा कर दे दिया जाता है, time and work का लैंग्वेज कंफ्यूज नहीं करता है कभी भी, आपको कैलकुलेशन करना और आंसर निकालना है, ठीक है। तो अभी जब क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करेंगे आपको ये चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। एक और चीज़ आपको बतानी है, एक और क्या चीज़ बतानी है सुन लो ध्यान से, कि सर कई बार ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि दस आदमी है, दस आदमी दस घंटे काम करते हो तो पंद्रह दिनों में काम खत्म होता है, पांच आदमी बीस घंटे काम करेंगे कितने दिनों में काम खत्म होगा, ऐसा सवाल आते हैं कई बार, ठीक है। ऐसा होता है कि एक कॉन्ट्रैक्टर है, उसने बीस आदमियों को रखा काम पर, उसमें से उसने चालीस दिन काम कराया, टू थर्ड काम कंप्लीट होता है, वन थर्ड काम कंप्लीट करने में कितने और आदमी लेकर आए ताकि काम जो है वो टाइम पर खत्म हो जाए। तो कभी भी इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं, या फिर बोल सकते हैं ग्रुप वाले क्वेश्चन बनते हैं, ग्रुप बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं, तो आपको केवल एक छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है, असली मसाले सच सच M D H, M one D one H one divide by W one equal to M two D two H two divide by W two. ये आपका बन जाएगा फॉर्मूला। किसका बन जाएगा सर? ग्रुप बेस्ड क्वेश्चन का। कभी भी सवाल में ऐसा आता है ना बीस आदमी इतने दिनों में काम करते हैं, तो यहाँ पर एम जो है वो रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ पर्सन्स को, मेन को, डी रिप्रेजेंट करता है डेज को, एच रिप्रेजेंट करता है आवर्स को, कितने घंटे काम चल रहा है, ठीक है, और डब्ल्यू रिप्रेजेंट करता है वर्क को। अब देखो ये भी हो सकता है ऐसा सवाल में कि पहले जो आदमी काम कर रहे हैं वो आदमी अलग हो और बाद वाले आदमी अलग हो, मतलब पहले जो आदमी है उनका एफिशिएंसी कुछ और हो और बाद वाले आदमियों का एफिशिएंसी कुछ और हो, तो इन that case आपको करना क्या है, यहाँ पर ई वन और ई टू से मल्टीप्लाई भी कर देना है। मतलब ये आदमियों का एफिशिएंसी अगर अलग होता है, ये आदमियों का एफिशिएंसी अलग होता है, तो आपको एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर देना है, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। तो ये हमारा मसाला मेथड, इस मेथड का यूज़ करके आप जो ग्रुप बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ना उसको आसानी से बना सकते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट बात ये है सर कि आप कभी भी time and work चैप्टर बना रहे हैं, कभी भी आप कोई भी क्वेश्चन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, सवाल बना रहे हैं, हमेशा केवल एक चीज पर ध्यान रखेंगे। बताओ क्या सर? एफिशिएंसी, है ना। आपको हमेशा फोकस करना है एफिशिएंसी के ऊपर, क्योंकि अगर आप एफिशिएंसी कैलकुलेट कर लेंगे सवाल में कोई दम नहीं रहेगा, क्योंकि पूरा काम जो है ना वो एफिशिएंसी का ही है। कोई भी सवाल हो, time and work का सवाल हो, पाइप एंड सिस्टम का क्वेश्चन हो, आपको हमेशा एफिशिएंसी के ऊपर काम करना, ठीक है। क्लियर? कहाँ काम करना है? एफिशिएंसी के ऊपर काम करना है। चलिए भाई अब प्रैक्टिस कर लेते हैं थोड़ा ना, क्वेश्चन करते हैं, आपको और अच्छे से क्लियर समझ में आएगा। और मैं जो भी सवाल करा रहा हूँ।
आप ट्राई करना, आंसर आ गया बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो मैं एकदम बेसिक तरीके से आपको बताने की कोशिश करूंगा ताकि कॉन्सेप्ट पूरा आज की क्लास के बाद ये क्लियर हो जाए, ठीक है। चलो भाई आ जाओ, पहला सवाल देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, इसका आंसर बताओ क्या बनेगा। देखो सवाल क्या बोल रहा है, सवाल ऐसा बोल रहा है कि ए किसी काम को एक्स डेज में कर सकता था, ठीक है, बी इसको थ्री एक्स डेज में करता है। To finish the work together, अगर ये काम को साथ में करना चाहते हैं तो ये बारह दिनों में खत्म कर देते हैं। तो what is the value of x, x का वैल्यू क्या है सवाल में, आपके जीवन में नहीं, बताओ। तो आंसर आ रहा है आप लोगों का, तनिष्क का आंसर सबसे पहला है सोलह। ओके भाई, संजू का कहना है सी होगा, शिवम का कहना, शिवम का सबसे पहला है सी आंसर होगा। देखो भाई क्या करना है अपने को, सिंपल सी चीज, मैंने क्या बोला है, आपका ध्यान एफिशिएंसी पे होना चाहिए। तो ए लिखा और ये बी लिख दिया। ए जो है वो काम खत्म करता है एक्स डेज में, बी खत्म करेगा थ्री एक्स डेज में। तो सर ये नंबर ऑफ डेज दे रखा है, इसका मतलब अगर मैं नंबर ऑफ डेज का रेशियो निकालूंगा तो एक और तीन हो जाएगा, एक्स एक्स बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। क्या बन गया, टाइम का रेशियो वन और थ्री का। अब ये बताओ एफिशिएंसी का रेशियो कितना होगा, आप बोलेंगे सर इसका उल्टा हो जाएगा क्योंकि दो ही नंबर है, उल्टा कर दो काम हो जाएगा खत्म। तीन और एक का एफिशिएंसी का रेशियो बन गया है, अच्छी बात है। अब क्या है सर, एफिशिएंसी आ गई, सवाल तो खत्म हो जाएगा, आपने बोला हो गया खत्म। देखो अगर ये दोनों मिलकर काम करेंगे तो तीन प्लस एक, एक दिन में कितना काम करेंगे, चार यूनिट काम करेंगे। अगर एक दिन में चार यूनिट काम करते हैं और बारह दिनों में काम खत्म होता है तो टोटल काम चार इंटू बारह हो जाएगा। और यही टोटल काम अगर किसको करना है, ए को करना है, तो तीन की एफिशिएंसी से करेगा, आपका जो आंसर है वो हो जाएगा सोलह। मतलब ए इस काम को सोलह दिनों में खत्म कर देगा। बात आई समझ में? तो यहाँ पर अगर वैसे फॉर्मूला मत बनाओ यार, इसको समझने की कोशिश करो, बट फिर भी मैं लिख देता हूँ। कभी भी आपको टोटल वर्क निकालना रहा तो मल्टीप्लाई करेंगे total efficiency into total number of days. वैसे ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, केवल समझने के लिए लिखा है मैंने कि आप कभी भी टोटल वर्क निकालना चाहते, पूरा का पूरा काम निकालना चाहते हो, तो आप क्या करेंगे, जो अगर दोनों का कंबाइंड नंबर ऑफ डेज दे रखा है तो combine efficiency multiply by number of days आपका टोटल वर्क हो जाएगा। अब ये पूरा काम ए करेगा तीन की एफिशिएंसी से, सोलह दिन आपका आंसर। बात खत्म। सवाल को देखकर समझ में आया कहाँ पर जाना है हमको, यहाँ पर, यहाँ तक पहुंचना है बस सर।
बाकी का रास्ता खुद ब खुद आसान हो जाता है। ठीक है, चलो अगला सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, सवाल को देखो ध्यान से। A complete one third part of the work in five days. अब ए जो है ना वन थर्ड पार्ट कंप्लीट कर रहा है पांच दिनों में, जबकि बी कंप्लीट करता है two fifth part of the same work in ten days. And how many days will they complete doing the work together? कितने दिनों में ये मिलकर इस काम को खत्म, in how many days will they complete doing the work together? दोनों साथ में मिलकर कितने दिनों में काम खत्म करते हैं? ठीक है सर प्लीज एक बार एक्सप्लेन कीजिए। ओके ममता एक और बार एक्सप्लेन कर देते हैं आपके लिए, सवाल को ट्राई करो समझ में आ जाए। एंड जो भी स्टूडेंट क्लास में लेट आ रहे हैं ना, आपसे छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, ट्राई किया करो क्लास टाइम पर पहुंच जाए। ठीक है, चलो देखो भाई, ए कितना काम कर रहा है सर? ए काम कर रहा है वन थर्ड पार्ट कर रहा है। अब वन थर्ड काम करने में कितना दिन लग रहा है? पाँच दिन लग रहा है। अगर ये वन थर्ड काम करने में पाँच दिन का टाइम ले रहा है, मतलब पूरा काम कंप्लीट करेगा पाँच दिया पंद्रह दिनों में। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ए किसी काम को पंद्रह दिनों में खत्म करता है। अब बी की अगर बात की जाए तो बी क्या कर रहा है सर? टू फिफ्थ काम कर रहा है, टू फिफ्थ यूनिट काम कर रहा है कितने दिनों में? दस दिनों में। मतलब अगर ये पूरा काम करेगा तो क्या करना है आपको, ये दो से इसको कैंसिल किया पाँच और पाँच में पाँच का मल्टीप्लाई पच्चीस दिनों में खत्म कर दे। इसका मतलब ये हो गया कि सर ए अगर thirty three point three three percent work पाँच दिनों में करता है तो हंड्रेड परसेंट वर्क पंद्रह दिनों में करेगा, हंड्रेड मतलब पूरा काम। और ये टू फिफ्थ टू फिफ्थ मतलब फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट काम दस दिनों में करता है तो हंड्रेड परसेंट का ट्वेंटी फाइव डेज में करेगा। ठीक है, अब अगर यहाँ पर हम लोग एलसीएम लेते हैं, एलसीएम हो जाएगा सेवेंटी फाइव, और जब ये एलसीएम होता है ना, इसी को हम लोग हमेशा टोटल वर्क एज्यूम करेंगे। ये जो एलसीएम होगा इसको टोटल वर्क एज्यूम करेंगे। अब सेवेंटी फाइव को फिफ्टीन से डिवाइड किया तो पाँच इसका एफिशिएंसी आ जाएगा और तीन इसका एफिशिएंसी आ जाएगा, दोनों का एफिशिएंसी आ गया, सवाल खत्म हो गया है। अब आपसे बोला गया है कि भाई दस दिनों पूरा एक साथ कार्य कितने दिनों में खत्म करेंगे? एक साथ मिलकर आठ यूनिट काम करना है, पिचहत्तर यूनिट टोटल काम है, सेवेंटी फाइव यूनिट टोटल काम दोनों मिलकर आठ के हिसाब से करेंगे तो आंसर हो जाएगा सेवेंटी फाइव बाय एट, आठ नम बहत्तर या फिर nine three by eight days correct answer बन जाएगा। Option B is the right answer of this question. Option B सवाल का एकदम करेक्ट आंसर। सभी को क्लियर है भाई? किसी को कोई दुविधा, दिक्कत, परेशानी, हैरानी तो नहीं है? ऐसे सवाल फ्रैक्शन वाले आते हो तो आपको क्या करना है, आपको ये एक का वैल्यू निकालना, एक मतलब टोटल, वन थर्ड का वैल्यू फाइव है तो वन का वैल्यू कितना होगा, पाँच दिया पंद्रह। टू फिफ्थ का वैल्यू टेन है, मतलब आपको वन का वैल्यू निकालना है, पाँच इधर जाएगा, पचास को दो से डिवाइड करेंगे पच्चीस आ जाएगा। तो ये आपका आ जाएगा कि ये पूरा काम अकेले कितने दिनों में करेंगे, और ये अकेले अकेले का पता चल जाएगा तो इनका एफिशिएंसी पता चलेगा और एफिशिएंसी पता, सवाल खत्म। ठीक है, ओके। तो यार आगे बढ़ने से पहले यहाँ तक सभी को क्लियर है तो सी फोर क्लियर लिख देना। यहाँ तक बात क्लियर है, क्योंकि यहाँ तक अगर आपको समझ में आ गया, अब हम सवालों की बहुत सारी प्रैक्टिस करने वाले। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, प्रैक्टिस किया, काम खत्म है जब, ठीक है। तो यहाँ तक पूरा क्लियर हंड्रेड परसेंट। किसी के दिमाग में छोटा सा भी डाउट चल रहा है, एक छोटू सा छोटू क्वेश्चन भी दिमाग में चल रहा है, निकाल के पूछ लो, ठीक है, क्योंकि आगे फिर आपको दिक्कत हो सकती है। यहाँ तक किसी को दिक्कत तो नहीं, शिबू को एकदम क्लियर है, बहुत शानदार, ओके, संजू को भी क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ओके। अच्छा, अगर किसी को डाउट आता है ना तो बिल्कुल घबराना नहीं है कि सर मैं पूछूंगा बाकी लोग क्या सोचेंगे, बिल्कुल मत सोचना ना, बाकी क्या सोचते हो उससे मतलब नहीं है, बाकी आपको जानते भी नहीं है ज़्यादा, ठीक है। आपको आपका डाउट क्लियर होना चाहिए कमेंट करके पूछ लेने का, ठीक है, बिल्कुल घबराना नहीं है। चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने, इसका आंसर बताएंगे अब क्या बनेगा, ठीक है। देखो यहाँ पर सवाल क्या बोल रहा है अब आपको, पूजा कहना है सर एक बार और बता दीजिए। ओके पूजा, ये सवाल आपके सामने, इसको ट्राई करो, बनेगा, ठीक है। सर एक बार और बता दीजिए, हाँ नहीं तो आपके लिए भी इस सवाल को मैं समझते ध्यान, ठीक। देखो सवाल यहाँ पर अब क्या कह रहा है यहाँ पर, ठीक है, मैं आपको पूरा बेसिक से एक और बार बता दूंगा, जिनका भी ये डाउट है ना, नीतू आपका और निखिल आपका क्लियर हो जाएगा। सवाल ये बोल रहा है कि ए किसी काम को आठ दिनों में करता है, बी उसी काम को दस दिनों में करता है और सी बीस दिनों में करता है। तीनों का नंबर ऑफ डेज दे रखा है। अब आपको ये बताना है कि तीनों मिलकर कितने दिनों में काम खत्म करेंगे। सर आप कराते हो तब हो जाता है, बट खुद से करने में नहीं होता। करो इसका है ना, मैंने जवाब का आंसर भी दिया। अभी हम लोगों ने एक इंटरव्यू पैनल पूरा बनाया था जिसमें सारे क्वेश्चन आपके लिए गए थे, वहां पर मैंने बताया था कि दिक्कत एक्चुअल में होती क्या है। ऐसा क्यों होता है कि हम क्लास में करते हैं तो बन जाता है, सर आप सामने होते हो तो बन जाता है, बट जब खुद से कर रहे होते हो तो नहीं बन पाता है। उसका रीजन मैंने वहाँ बताया था पूरा अच्छे। चलो ऑप्शन नंबर ई पक्का, हाँ जिनको नहीं आया समझ में ध्यान से देखना। ए किसी काम को आठ दिनों में करता है, ए करेगा आठ दिनों में, बी दस दिनों में करता है, बी करेगा दस दिनों में, और सी करेगा बीस दिनों में, सी करेगा बीस दिनों में। क्या करना है, सबसे छोटा सा काम है तीनों का एलसीएम, तीनों का एलसीएम लेंगे लघुत्तम समापवर्तक, ठीक है। कैसे लेते थे सर, ऐसे आठ दस बीस ये लिया, पहले दो से डिवाइड करेंगे चार पाँच दस, फिर दो से और डिवाइड करेंगे दो पाँच पाँच, फिर पाँच से डिवाइड करेंगे दो एक एक, दो दूना चार पंजे बीस, दूना चालीस, चालीस एलसीएम हो गया, ठीक है। तो भाई ये बचपन की आदतें छोड़ देना आप लोग, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। देखो आपको एलसीएम कैसे लेना, ध्यान से सुनना मेरी बात को। कभी भी आप लोगों को किन्हीं भी नंबर का एलसीएम लेना है ना, सबसे छोटा काम करेंगे, सबसे बड़ा नंबर देखेंगे। सबसे छोटा काम क्या है, सबसे बड़ा नंबर देखना है। इन तीनों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, एट टेन टेन और ट्वेंटी। ट्वेंटी सबसे बड़ा है, दिमाग में रख लो ट्वेंटी को, ठीक है। अब ट्वेंटी को अपने दिमाग में लेकर चलो, क्या ट्वेंटी एट से डिवाइड होगा? आप बोलेंगे नहीं होगा, नहीं होगा ना, ट्वेंटी एट से डिवाइड नहीं होगा। फिर ट्वेंटी का डबल देखो, ट्वेंटी टू जा फोर्टी, फोर्टी एट से डिवाइड होता है, होता है, फोर्टी टेन से डिवाइड होता है, होता है, फोर्टी ट्वेंटी से डिवाइड होता है, होता है, मतलब एलसीएम फोर्टी हो जाएगा।
बात आई समझ में? कभी भी आपको किन्हीं भी नंबर का एलसीएम लेना है तो आप क्या करेंगे, सबसे बड़े वाले नंबर की टेबल दिमाग में याद करने की कोशिश करेंगे और उन टेबल को आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि कौन से नंबर ऐसा आता है जिससे सारे नंबर डिवाइड हो जाएंगे, एलसीएम मिल जाएगा आपको, ठीक है। अब आठ, चालीस को आठ से डिवाइड किया कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। चालीस को दस से डिवाइड किया चार हो जाएगा और ये आपका दो हो जाएगा। सर ये जो नंबर्स आए ये क्या है, ये आपकी एफिशिएंसी है, इसकी एबीसी की, एबीसी का एफिशिएंसी है। या फिर आप यहाँ पर लिख सकते हो कि इसको वन डे वर्क भी बोल सकते हैं, एक दिन का काम, वन डे वर्क और एफिशिएंसी, और एफिशिएंसी ये होती है, ठीक है। टोटल काम कितना है, चालीस। कौन करेगा सर, तीनों मिलकर करेंगे, पाँच चार नौ और दो ग्यारह, हमारा आंसर हो जाएगा फोर्टी बाय इलेवन। यार फोर्टी बाय इलेवन यही बोला है ना, कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं, सभी का गलत है क्या? ई तो है नहीं, ए होगा यार इसका आंसर तो। आप लोग ई क्यों बोल रहे थे? अच्छा ये आदत हो जाती है ना हम लोगों की कि सर ई हमेशा मतलब नन ऑफ दिस होता है, ई का मतलब नन ऑफ दिस होता है। देखो आंखें खोलो थोड़ी सी, नन ऑफ दिस सबसे पहले नंबर पे है, ऑप्शन नंबर वन होगा आंसर, ए होगा, ठीक है। फिर मैं सोचा कि ई बोल रहे हैं आप लोग, ई बोल रहे हैं, गलत कैसे हो गया, समझ में आया गलत क्यों हुआ? भाई नन ऑफ दिस सबसे पहले नंबर पर है, ए आंसर होगा। अच्छा ये गलतियां ना हम लोग एग्जाम में भी कई बार करते हैं, अर्थमेटिक में तो बहुत कम होती है, बट जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन करते हैं ना तो बहुत से बच्चों का माइंड सेट हो जाता है कि सी एन डी हमेशा फिफ्थ नंबर पे ही आता है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि पांचवें नंबर पर ही आपको नन ऑफ दिस या सी एन डी मिले, ठीक है, वो पहले नंबर पे भी आ जाता है। ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी, ठीक है। ओके क्लियर है, बात आ गया समझ में। अच्छा आप ये तो नहीं सोच रहे कि सर ये थर्टी सेवन बाय इलेवन का मतलब थ्री सेवन बाय इलेवन, अच्छा आप ये सोच रहे होंगे यार, इसलिए आप लोग, आप तो मासूम हैं, आप गलती क्यों करेंगे, आप ऐसा सोच रहे होंगे ना। ये फ्रैक्शन में दे रखा है thirty two by eleven, thirty nine by eleven, thirty five by eleven, thirty seven by eleven, तो अपना आंसर नन ऑफ दिस होगा, ठीक है। हाँ अगर थ्री सेवन बाय इलेवन होता, मतलब थ्री सेवन बाय इलेवन, तो ई आपको टिक करना, एकदम करेक्ट बात होती, ठीक है, क्योंकि हमारा जो आंसर है फोर्टी बाय इलेवन होगा। अब ये ऐसा लिखा होता तो डेफिनेटली सही हो जाता, थ्री सेवन बाय इलेवन, तो हमारा आंसर करेक्ट हो जाता, क्योंकि ग्यारह या तैंतीस और सात कितना होता, चालीस बट्टा ग्यारह। बट ये जो नंबर है वो थर्टी नाइन बाय इलेवन है, थर्टी टू बाय इलेवन है, thirty five by eleven, thirty seven by eleven, तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, नन ऑफ दिस हो जाएगा, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके साथ। देखो सवाल में क्या बोला है, if X and Y can complete a piece of work in 20 days, Y and Z complete the same work in 12 days, Z and X could do the same work in 15 days, ठीक है। How many days would be needed to complete the work by X, Y and Z together? मतलब अब आपको ये बताना है कि तीनों मिलकर काम कितने दिनों में खत्म कर, कौन तीनों? X, Y, Z। अच्छा सवाल है यार ये, ये सवाल अच्छा मतलब इजी है, जिन्होंने time and work पढ़ा होगा। अच्छा इसलिए क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं स्पेशली डीआई, वहाँ कैलकुलेशन थोड़ा टफ होता है बट ऐसे सवाल होते हैं जहाँ पर पर्सन्स का ग्रुप बना दिया, ये दोनों मिलकर इतने दिनों में कर रहे हैं, ये दोनों इतने दिनों में कर रहे हैं, ये दोनों इतने दिनों में कर रहे हैं। अब ये बताओ आपकी ये अकेला कितने दिनों में करेगा या तीनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, ठीक है। सेम मेथड रहेगा, एलसीएम निकालना है, डिवाइड करना है, एफिशिएंसी आएगी, एफिशिएंसी को सॉल्व करो, आपका आंसर आ जाएगा। दस दिन, अरे वाह क्या बात है। श्रीमान का सबसे पहला आंसर आ गया है। तनु, दिव्या, सौरभ, सुजीत, साधना, साधना का फाइव डेज है। Let's see देख लेते हैं साधना का करेक्ट है या नहीं है। एक्स एंड वाई किसी काम को बीस दिनों में करते हैं, X plus Y can complete a work in twenty days, ठीक है। वाई एंड जेड बारह दिनों में करेंगे, ठीक है। और Z and X, Z plus X इसी काम को पंद्रह दिनों में। एलसीएम ले ले सर, ठीक है। सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? ट्वेंटी। ट्वेंटी ट्वेल्व से डिवाइड नहीं होगा, फिफ्टीन से भी नहीं होगा, ट्वेंटी टू जा फोर्टी नहीं होगा, सिक्सटी, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, सिक्सटी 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 तीनों से डिवाइड हो रहा है, एलसीएम सिक्सटी हो गया। अब डिवाइड किया ट्वेंटी से थ्री हो गया, बारह से डिवाइड किया पाँच हो गया, पंद्रह चौक साठ, ये इनका एफिशिएंसी हो गया, वन डे वर्क हो गया। अब अगर मैं इक्वेशन नंबर वन टू थ्री तीनों को ऐड कर देता हूँ तो क्या मिलेगा? आप बोलेंगे सर एक्स देखो दो बार है, वाई भी दो बार है, जेड भी दो बार है, मतलब हमको क्या मिल जाएगा? Twice of X plus Y plus Z, ये ट्वाइस का वैल्यू कितना मिल जाएगा? पाँच चार नौ दस ग्यारह बारह मिलेगा। भाई ये तो ट्वाइस का वैल्यू है ना, टू से कैंसिल कर देते हैं तो तीनों का कंबाइंड एफिशिएंसी कितना मिल गया? छः। तीनों मिलकर एक दिन में छः यूनिट काम करते हैं और तीनों को मिलकर इतना काम करना है तो नंबर ऑफ डेज लगेंगे दस दिन, दस दिनों में काम खत्म। Option number A is the right answer question. अब सपोज आपसे पूछ लिया जाता कि बताओ झेड़ अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा। अब सवाल ये पूछ लिया कि झेड़ अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा, तो आप बोलेंगे सर देखो ऐसा है कि ये तीनों मिलकर छह यूनिट काम कर रहे हैं, तीनों मिलकर छह यूनिट काम कर रहे हैं और एक्स और वाई मिलकर तीन यूनिट काम करते हैं। इसका मतलब ये दोनों तीन करते हैं तो इसको भी तीन करना पड़ेगा, ये तीन प्लस तीन तभी तो छह बनेगा, मतलब झेड़ का एफिशिएंसी तीन का है। झेड़ का एफिशिएंसी अगर तीन का हो गया इसका मतलब झेड़ पूरा काम करेगा बीस दिनों में। बात आई समझ में? अगर वो पूछ रहा था वाई कितने दिनों में करेगा तो वाई का सिक्सटी डिवाइड बाय एफिशिएंसी, झेड़ का निकालना है और झेड़ का हो गया, एक्स का निकालना है तो सिक्सटी डिवाइड बाय एफिशिएंसी। अब एक्स का एफिशिएंसी निकालते हैं, एक्स का एफिशिएंसी निकालना है तो उसको माइनस कर दो इसमें से, भाई छः में से वाई और जेड का एफिशिएंसी माइनस करा, एक्स का एफिशिएंसी वन हो गया, तो एक्स करेगा साठ दिनों में, एक्स साठ दिनों में कर देगा। अब अगर आपको वाई का निकालना है तो इस इक्वेशन में से ये वाली इक्वेशन की एफिशिएंसी माइनस करो, छः में से चार गया दो, दो से डिवाइड कर देंगे तीस हो जाएगा। मतलब अगर आपसे इंडिविजुअल का पूछा तो भी निकाल सकते हैं हम लोग, और तीनों साथ में मिलके करेंगे तब भी निकाल सकते हैं। तीनों साथ में मिलके दस दिनों में करेंगे, हालांकि सवाल का आंसर तो दस हो जाएगा, बट अगर इंडिविजुअल पूछा जाए तो वो भी आप निकाल सकते हैं। खुशबू का कहना है सर, सर अच्छे से समझ आ रहा है अब, अरे वाह बहुत शानदार। सर क्लास की टाइमिंग क्या है? टाइमिंग ऑफ क्लास चार पी एम, ठीक है। आपका जो रेगुलर प्रतिज्ञा बैच चल रहा है ना वो फोर पी एम पे चलेगा, और एक और आपका फाउंडेशन गोल बैच चल रहा है जिसका टाइमिंग है टेन एम, दस बजे, ठीक है। तो कल सुबह दस बजे एकदम टाइम पर पहुंचेंगे हम लोग, परसेंटेज चैप्टर स्टार्ट करेंगे, परसेंटेज। और परसेंटेज अगर आपने पढ़ भी लिया है ना फिर भी कल का सेशन अटेंड कर लेना, क्योंकि परसेंटेज का बेस हमारा स्ट्रांग होना चाहिए। परसेंटेज और रेशियो अगर आपका एकदम मजबूत हो जाता है ना दोस्त, उसके बाद फिर तकलीफ नहीं होती जीवन में। केवल ये दो चैप्टर एकदम बेसिक से एडवांस लेवल तक क्लियर कर लो आप लोग, उसके बाद पूरे क्वांट में बस कॉन्सेप्ट समझना है, आंसर तो निकलेंगे अपने आप, ठीक है। जैसे कि अगले सवाल का आप आंसर देने वाले हैं, ये रहा सवाल, बताओ क्या होगा आंसर। सवाल बोल रहा है कि A and B together can complete a work in three days. A और बी मिलकर किसी काम को तीन दिनों में खत्म करते हैं। They started together but after two days B left the work. दोनों ने साथ में काम किया और कब तक किया दोनों ने साथ में काम? दो दिनों तक किया। The work is completed after two more days, दो और दिन लगे काम खत्म हो गया, तो बी पूरा काम कितने दिनों में खत्म करेगा? ठीक है, बी पूरा काम कितने दिनों में? सर असली बैच कब से स्टार्ट होगा? यार ये नकली बैच चल रहा है तो मतलब असली का मतलब क्या होता है, मेरे को थोड़ा डिफाइन करेंगे। कौन था? शुभम। हाँ भाई साहब बताओ जरा, असली और नकली बैच का मतलब क्या होता है? तो चार दिसंबर के बाद कोई बैच आएगा? यस डेफिनेटली आएगा। देखो बैचेस चलते रहेंगे ना आपके, don't be worry about that. हाँ क्या बनेगा आंसर यहाँ पर? A and B together can complete a work in three days, they start together but after two days A left. देखो ऐसा कर सकते हैं हम लोग इस सवाल को, ध्यान समझना। ए और बी दोनों साथ में मिलकर किसी काम को करते हैं कितने दिनों में? तीन दिनों में। मतलब मैं अगर आपसे पूछता हूँ बताओ इनका एफिशिएंसी क्या होगा या एक दिन का काम कितना होगा, बोलेंगे सर इन दोनों का एक दिन का काम वन थर्ड हो जाएगा। इसका उल्टा, ये दोनों ने मिलकर एक दिनों में वन थर्ड काम कर दिया। अब अगर ये एक दिन में वन थर्ड काम कर रहे हैं दोनों ने दो दिन तक काम किया तो दो दिन में कितना काम हो गया सर? टू थर्ड काम हो गया। अब भाई टू थर्ड काम कंप्लीट हो गया है तो तीन में से दो माइनस करो, कितना बचेगा? वन थर्ड रिमेनिंग होगा। ये रिमेनिंग काम है। और ये कौन करेगा सर? बी ने तो धोखा दे दिया, मतलब ए को करना पड़ेगा। ए कितने दिनों में करेगा? दो दिन में करेगा। रिमेनिंग वर्क, रिमेनिंग मतलब वन थर्ड काम अगर ए करता है, ए वन थर्ड काम दो दिनों में करता है, वन थर्ड काम दो दिनों में करता है, तो एक काम करने में ए को छह दिन लगेंगे। मतलब ये बात क्लियर हो गई आपको कि सर ये दोनों मिलकर जो काम कर रहे थे वो तीन दिनों में हो जाता है, जबकि ए करता है छह दिनों में। ठीक है, और ए का पता चल गया, निकाल दो एलसीएम से, छह एलसीएम हो गया, डिवाइड किया टू वन, आपको पता चल गया ए का एफिशिएंसी एक का है, ये दोनों का एफिशिएंसी दो का है, इसका मतलब ए एक करेगा तो बी भी एक करेगा, ए को छह दिन लगेंगे तो बी को भी छह दिन लगेंगे, काम खत्म, क्योंकि दोनों का एफिशिएंसी बराबर है, दोनों भाई भाई है। ठीक है, क्लियर, बात समझ में आई? किसी को दिक्कत तो नहीं? हालांकि पता है यहाँ पर देखकर समझ में आ जाना चाहिए कि सर देखो ये दोनों मिलकर तीन दिनों में करते हैं, जबकि ये छः दिन में करता है, तो ये अगर छः दिन में करता है तो बी भी छः दिन में करेगा, तभी तो दोनों मिलकर तीन दिनों में करेंगे। इतना करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो आपकी प्रैक्टिस से आ जाएगी। ठीक है, ओके, चलो करो रिपीट। क्या करना है दोस्त बताओ ना इसमें। देखो यहाँ पर है ना, बस ये वाली बात ध्यान रखना कि ए और बी मिलकर कोई काम तीन दिनों में करते हैं, मतलब एक दिन का काम इसका उल्टा हो जाएगा वन थर्ड, दो दिन का टू थर्ड। अब टू थर्ड काम हो चुका है तो बच्चा कितना वन थर्ड। वन थर्ड काम ए करता है दो दिनों में, वन थर्ड काम दो दिनों में होता है तो पूरा काम छह दिनों में हो जाएगा। इसका मतलब अब सवाल सिंपल सा हो गया कि ए और बी मिलकर तीन दिन में काम करते हैं, ए छह दिन में करता है तो बी कितने दिनों में करेगा? बी भी छह दिन में करेगा। ठीक है, हाँ चलो क्लियर भाई, सभी को समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला सवाल देख लें अब लोग। अगला सवाल ये रहा आपके सामने, ट्राई करो, बताओ इसका आंसर क्या बनेगा। सनी, बहुत दिनों बाद दिखे हो आप भी क्लास में, कहाँ गायब हो गए थे? बताओ क्या बनेगा इसका आंसर। बाकी सारे स्टूडेंट ट्राई करेंगे इस बार। A B and C can do work separately in 16, 32, 48 days. ठीक है सर, हो गया ये तो। They started the work together, सभी ने साथ में काम करना शुरू किया, but B left off eight days and C six days before the completion of work. मतलब बी ने काम खत्म होने के आठ दिन पहले धोखा दिया था, ठीक है, और जो सी है वो छह दिन पहले धोखा दे रहा है। धोखा दे रहा है मतलब छोड़ के भाग रहा है। मतलब बी ने जो काम करना छोड़ा आठ दिन पहले छोड़ा था और सी ने काम खत्म होने के छह दिन पहले छोड़ दिया, तो कितने टाइम में वो काम कंप्लीट हो जाएगा। और जिन स्टूडेंट की डिमांड थी कि सर हिंदी में भी सवाल आना चाहिए, आप लोगों के लिए हिंदी में क्वेश्चन आने लग गए हैं, ठीक है, तो परेशान नहीं होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में सवाल मिलने लग गए।
हाँ भाई क्या होगा इसका answer? A B C can do a work separately in 16, 32, 48 days respectively. They started the work together, but B left off 8 days and C 6 days before the completion of the work. इन्होंने 8 और 6 दिन पहले काम करना छोड़ दिया, त्याग दिया, तो काम जो है वो कितने टाइम में फिनिश्ड हो जाएगा? 12 दिन। अरे वाह, लेट्स सी, देखते हैं भाई 12 दिन होगा। देखो ए किसी काम को 16 दिनों में कर सकता है, एकदम करेक्ट बात है। बी बोल रहा है मैं 32 दिनों में करूंगा और सी बोल रहा है मैं 48 डेज में करूंगा। अच्छी बात है। एलसीएम निकाल दिया आप लोगों ने? यस सर, कितना आ रहा है? 48 का डबल 96, 96 एक ऐसा नंबर है जो 16 से डिवाइड हो जाएगा, 32 से भी डिवाइड हो जाएगा, 48 से भी डिवाइड हो जाएगा। ये इनका एफिशिएंसी हो गया है। अब बात को ध्यान से समझना, इनको टोटल 96 यूनिट काम करना था, हमने बोला ठीक है भाई कर लो। अब क्या हो रहा है, जब काम खत्म कर रहे हैं, ध्यान से सुनना, तो पूरा 96 यूनिट काम करेंगे। अगर बीच में कोई छोड़ के जाएगा फिर भी काम तो बचा हुआ पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा, जो छोड़ के नहीं जाएगा। इसका मतलब ये है कि सर जो छोड़कर जा रहा है उसको पकड़ लो तो ठीक है। कौन जा रहा है छोड़कर? बी जा रहा है 8 दिन पहले। अगर बी छोड़कर नहीं जाता तो बी 3 की एफिशिएंसी से 8 दिनों में 24 यूनिट काम ज्यादा करता। हमने बोला सर बी को जाने नहीं देंगे, उससे और काम कराएंगे, उसको पकड़ के दबा के रख लिया और उससे 8 दिन और काम कराया। 8 दिन 24 यूनिट काम कराया तो 24 यूनिट काम बढ़ जाता है, ठीक है। इसी तरीके से सी को भी नहीं जाने दिया अपन ने, सी को भी पकड़ के रख लिया और 12 यूनिट इससे भी काम करवा लिया। अब जो है वो टोटल यूनिट काम जो है बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा? 132 यूनिट हो जाएगा। और ये 132 यूनिट काम किसने किया है सर? अब तीनों ने आखिरी तक काम किया है, जो छोड़कर जा रहे थे उनको जाने नहीं दिया, इसका मतलब वो भी आखिरी तक काम किए, तो तीनों मिलकर काम किए, 6 3 9 2 11 की एफिशिएंसी से काम किए, तो 12 दिनों में काम खत्म हो गया। 12 days is the right answer of this question. 12 दिन, option number D is the correct, option D सवाल का एकदम करेक्ट आंसर। सुजीत का कहना है सर एलसीएम लेने में ज़्यादा टाइम लग रहा है। मतलब सुजीत आपने मेरी बात नहीं सुनी थी, मैंने बताया था ओरली निकालने का तरीका, अगर आपने सुन लिया होता वही इंप्लीमेंट करते, टाइम नहीं लगता दोस्त। तीनों में बड़ा नंबर देखो 16 32 48, कौन सा बड़ा नंबर है? 48। क्या 48 32 से डिवाइड होगा? नहीं होगा। 48 का डबल देखो 96, 16 से भी होगा, 32 से भी होगा, 48 से भी होगा, काम खत्म। और कोई है जिसको एलसीएम में टाइम लग रहा है? बताओ जरा। और भी तरीके होते हैं ना, कई बार बड़े बड़े नंबर आएंगे सब, तब क्या करेंगे, वो भी तरीका बताऊंगा, बट पहले आपको ये तरीका क्लियर होना चाहिए। तो ये बताओ एलसीएम निकालने में किसी को टाइम लग रहा है क्या? जिनको भी लग रहा है कमेंट कर सकते हैं बिंदास। आप में से कितने ऐसे दोस्त हैं जिनको एलसीएम निकालने में टाइम लग रहा है, लघुत्तम समापवर्तक निकालने में टाइम लग रहा है? उसे लगना नहीं चाहिए यार, समझ, सिंपल सा है, बड़ा नंबर ढूंढो और फिर चेक कर लो क्या वो सभी से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है तो उसका टेबल देखो। 48 टू जा 96, 96 नहीं होता तो फिर 96 का डबल देखते हैं 192, वैसे चेक करते जाते हैं हमारा, ठीक है।
सर जाने नहीं दिया तो आंसर तो बदलेगा ना? अरे नहीं बदलेगा यार। सर ये वाला क्वेश्चन सरल भाषा में बता दो। भाई ये जो भाषा बताई थी ये सरल थी, अब बोलो कि सर टफ भाषा में बताओ तो मैं बताता हूँ, ठीक है। सरल भाषा, सरल तो ये था यार, आपको ना वही आदत हो गई है किताबों वाली। चलो आप बता देते हो वो भी, ठीक है। देखो क्या हो रहा है, अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं, आपको ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है, वो क्या होता है ना जनरली मैंने कई बार देखा है कि आप है ना स्टूडेंट को पहले इजी मेथड बता दो तो उसकी फ़कत नहीं रहती है, तब बताओ पहले फिर इजी बताओ, बहुत अच्छे समझ में आता। सुनो मेरी बात, मैं अगर इस सवाल को ऐसे कर लेता, मैं इसको बोल देता कि भाई चलो ठीक है, तीनों ने काम करना शुरू किया, काम खत्म होता है एक्स डेज में, पूरा काम एक्स डेज में खत्म होता है। कब होता है? एक्स डेज में पूरा काम खत्म होता है। इसका मतलब सर बी और सी तो छोड़कर जा रहे हैं, ए ने पूरे एक्स डे काम किया होगा, आखिरी तक काम किया है, ए ने एक्स डे तक काम किया है। अच्छा बी कब छोड़ के जा रहा है? बी आठ दिन पहले छोड़कर जा रहा है, मतलब बी ने आठ दिन कम काम किया, एक्स माइनस आठ, ठीक है। सी ने छः दिन पहले छोड़ा है, मतलब इसने छः दिन कम काम किया, एक्स माइनस। अब देखो टोटल ये काम कर रहा है इतने दिन, ये काम कर रहा है, ये काम कर रहा है, तीनों मिलकर 96 यूनिट टोटल काम कर रहे हैं। तो 96 इक्वल टू सिक्स एक्स plus multiply कर दो, थ्री एक्स माइनस चौबीस प्लस टू एक्स माइनस ट्वेल्व। आप इसको सिंप्लीफाई करो, ये आपकी आसान भाषा होगी। तीन छः और दो ग्यारह, तीन और छः नौ दो ग्यारह, eleven x is equal to, देखो 96 में ये 24 ऐड करेंगे तो 96 प्लस 24 प्लस 12, यही बात लिखी थी हमने डायरेक्ट, तो आप लिख रहे हो पूरा इक्वेशन बनाकर, ऐड कर दो कितना हो जाएगा, 132 हो जाएगा, सॉल्व कर दो आंसर अगेन बारह आ जाएगा। यही तो किया था हमने, बस हमने क्या किया, ये इक्वेशन नहीं बनाई थी, डायरेक्ट किया था। अब आपने इक्वेशन बना के कर लिया, ठीक है। ये आसान भाषा है तो ये आसान समझ लो, ठीक है। निशा का कहना है सर आपकी क्लास का टाइम क्या है? भाई क्लास का टाइम है ना जो वो दस बजे, डेली क्लास जो होती है वो दस बजे, सॉरी दस बजे अपनी ना गोल वाली फाउंडेशन बैच चल रही है, गोल बैच चल रहा है। और जो क्लास की डेली प्रतिज्ञा की टाइमिंग वो चार बजे फोर पी एम पर, तो अभी जो प्रतिज्ञा का टाइमिंग है वो डेली चार बजे का हो, ठीक है। अच्छा आसान भाषा वाले बच्चों को समझ में आ गया आसान तरीका, बट ये आसान नहीं था ना। एक्चुअली मैं हमेशा ना ट्राई ये करता हूँ कि आपको वो मेथड बता पाऊँ जिससे आपका टाइम बचे और जिससे सारे क्वेश्चन का आंसर निकल जाए। ये करने जाएंगे तो, तो किताब में भी मिल जाएगा, बट इसमें टाइम थोड़ा सा लग जाता है। अलग ही मेथड आना चाहिए ये भी। मैं कभी ये नहीं बोलूँगा कि आप Basic को छोड़ दो, Basic मेथड आना चाहिए, बट प्रैक्टिस में हमेशा वो मेथड होना चाहिए जिससे हमारा आंसर फास्ट निकले। Basic मेथड मेंस में काम देगा आपका, ठीक है। Basic मेथड्स जो होते हैं जब मेंस का पेपर होता है ना दोस्त, वहाँ पर ये चीज़ें, दोनों चीज़ें बहुत काम करती है, आपके कॉन्सेप्ट भी, आपका ट्रिक्स भी, और आपके जो अप्रोच होता है, जो सवाल को बनाने का Basic मेथड होता है, सारी चीज़ें पता हो।
ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ ऐसा बोल दिया करो, वैसे अच्छी बात है ये। अगर आपको लगता है ना कि सर आसान तरीका भी बता दो तो बता दिया करेंगे आसान तरीका, ठीक है। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं, खतरनाक वाला तरीका देखते हैं। आ जाओ, सवाल क्या बोल रहा है। सवाल यहाँ पर ये बोल रहा है कि A can complete a task in 15 days, B is 50% more efficient than A. Both A and B start working together on the task and after a few days B left the task and A finished the remaining one third of the given work. For how many days A and B work together? कितने दिनों तक A and B ने काम किया है साथ? यहाँ पर आंसर आया है 4 डेज। ओके, श्रवण का आंसर 4 डेज आया है। अ, श्रीमान का आंसर भी 4 डेज ही आ रहा है। Okay, 4 days, let's see देख लेते हैं 4 डेज होगा। सभी का आंसर सी आ रहा है, सी मतलब ऑप्शन नंबर 4। चलो भाई आ जाओ देखो। A can complete a work in 15 days, A किसी काम को 15 दिनों में, 15 days. B is 50% more efficient, मतलब बी 10 दिनों में करेगा। देखो इतनी शक्ति आपके पास आ जाना चाहिए कि आप ऐसे डायरेक्ट लिख पाओ, ठीक है। मैं बता देता हूँ कैसे आया कि बी का जो एफिशिएंसी वो ए से 50% ज़्यादा है, बी का एफिशिएंसी ए से 50% ज़्यादा है, मतलब ये 100 यूनिट काम करेगा तो 150 यूनिट काम करेगा। एफिशिएंसी का रेशियो 2 और 3 का हो जाएगा। भाई अगर एफिशिएंसी का रेशियो 2 और 3 का है तो बताओ टाइम का रेशियो क्या बनेगा? आप बोलेंगे 3 और 2 का बनेगा। अब ए का टाइम दे रखा है 15, 3 का वैल्यू 15, 2 का वैल्यू 10। तो ये जो इतना स्टेप करते हैं ना, ये आपको डायरेक्ट लिख कि सर देखो ए का एफिशिएंसी कम है, बी का ज़्यादा है, तो बी को नंबर ऑफ डेज कम लगेंगे। कितने रेशियो में रहेंगे? 3 और 2 के रेशियो में। इसको 3 का वैल्यू 15, 2 का वैल्यू 10, काम खत्म। मतलब केवल इतना सा है कि ए कोई काम 15 दिनों में करेगा तो बी गरीब उस काम को 10 दिनों में करेगा। और इनकी एफिशिएंसी भी आपके पास है, ठीक है, ये एफिशिएंसी भी आपके पास सामने है 2 और 3 की। अब दोनों ने साथ में काम किया और उसके बाद बी ने धोखा दिया, बी छोड़कर चला गया, A finish the remaining 1/3 काम। अब मेरे को ये बताओ कि ए ने कितना काम किया अकेले? 1/3, मतलब 2/3 काम दोनों ने मिलकर किया होगा। कितना? 2/3 वर्क जो है वो दोनों ने मिलकर किया। कितना वर्क? 2/3 दोनों ने मिलकर किया है।
टू थर्ड काम दोनों ने मिलकर किया है। तो टोटल वर्क का टू थर्ड काम किसने किया है? ए एंड बी ने किया है। आपको नंबर ऑफ डेज मिल जाएगा। अब हमारा जीवन का मकसद है सर टोटल वर्क निकाल के बता दो। तो भाई ये बताओ कि ए अगर पंद्रह दिनों में काम खत्म करता है और ए का एफिशिएंसी दो का है, पंद्रह दूना तीस, तो जो टोटल वर्क होगा वो कितना हो जाएगा? यहाँ तीस रख दो तो ये तीन से कैंसिल, बीस हो गया। अब बीस यूनिट काम दोनों मिलकर करेंगे, तीन दो पाँच की एफिशिएंसी से चार दिनों में काम खत्म हो जाएगा। ऑप्शन सी एकदम करेक्ट आंसर है। Option number C is the right answer of, क्या बात है, सभी के आंसर एकदम करेक्ट है, किसी ने कोई गलती नहीं। ठीक है, ओके, चलो आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल ये रहा। A can complete a certain work in 30 days. B is 25% more efficient than A and C is 20% more efficient than B. They all together for 3 days work all together for 3 days, मतलब तीनों ने साथ में मिलकर केवल तीन दिनों तक काम किया है और उसके बाद बी बचा हुआ काम अकेला करने जाएगा तो कितने दिनों में हो जाएगा? B alone will complete the remaining work in, B अकेला बचा हुआ काम कितने दिनों में खत्म करना चाहेगा? तो टोटल वर्क कैसे आएगा? टोटल वर्क आएगा total efficiency multiply by total number of days, या फिर जिसका एफिशिएंसी उसका टाइम, दोनों का मल्टीप्लाई टोटल वर्क। क्या बोला सुजीत मैंने, गौरव मैंने, कि जिसका एफिशिएंसी उसका टाइम मल्टीप्लाई कर दो, टोटल वर्क होता है। टोटल वर्क कभी भी आप निकालो ना तो आपके पास जिसका एफिशिएंसी जे फोर जिसका एफिशिएंसी और जिसका टाइम, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो। मतलब जिसका आपको एफिशिएंसी पता है उसी का अगर आपको टाइम पता है मल्टीप्लाई करो, टोटल वर्क आ जाएगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर अब समझते हैं हम लोग। A can complete a work in thirty days, B is twenty five percent more efficient than A. twenty five का मतलब होता है ये चार करेगा तो ये पाँच यूनिट काम करेगा, और सी ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है बी से, मतलब बी अगर पाँच करेगा तो ये छः करेगा। रेशियो का बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, नहीं पता है तो रेशियो के नोट्स का रिवीजन कर लेना, डायरेक्ट लिखेंगे हम लोग ऐसा। ठीक है, तो ये एफिशिएंसी का रेशियो हो जाएगा, कितना हो जाएगा? ए बी सी की एफिशिएंसी फोर फाइव सिक्स। चलो अच्छी बात है। अब देखो तीनों मिलकर तीन दिन तक काम करते हैं, ठीक है, जबकि सवाल में क्या बोला है, एक सबसे पहली वाली टोटल वर्क निकालता है, तो सवाल में बोला है कि ए पूरा काम तीस दिनों में करता है, हमको निकालना है टोटल वर्क, तो टोटल वर्क कैसे निकालेंगे? जिसका टाइम उसका एफिशिएंसी। ए को तीस दिन लगते हैं, ए का एफिशिएंसी चार का है, तीस इंटू चार एक सौ बीस टोटल काम हो गया। बात यही समझ, जिसका एफिशिएंसी पता है अगर उसी का टाइम पता है, दोनों का मल्टीप्लाई। हमको ए का टाइम पता था, ए का एफिशिएंसी पता है, दोनों का मल्टीप्लाई टोटल वर्क हो गया। अब ये टोटल वर्क में क्या हुआ कि ये तीनों ने काम किया कितने दिनों तक? तीन दिनों तक। छः चार दस पाँच पंद्रह, पंद्रह की एफिशिएंसी से तीन दिनों तक इन तीनों गरीबों ने पैंतालीस यूनिट काम कर दिया था।
रिमेनिंग वर्क कितना है? आप बोलेंगे सर रिमेनिंग वर्क होगा ग्यारह में से चार गया सेवेंटी फाइव यूनिट। ये ब, काम बच गया है अभी, और ये बचा हुआ काम बी बोलता है मैं करेगा। बी का एफिशिएंसी कितने का है? पाँच का, मतलब पाँच की एफिशिएंसी से सेवेंटी फाइव यूनिट काम करने जाएगा तो उसको जो टाइम लगेगा वो पंद्रह दिन लगेंगे। पंद्रह दिन सवाल का answer option number A, option A is the right answer. तो भाई समझ में आया जिसका दिक्कत था कि सर टोटल वर्क कैसे निकालते हैं। टोटल वर्क सिंपल सा है कि जिसका एफिशिएंसी भी पता हो आपका और उसी का अगर टाइम पता हो, दोनों का मल्टीप्लाई। अगर आपको टाइम पता होता बी का तो बी की एफिशिएंसी में बी के टाइम का मल्टीप्लाई कर दो। अगर हमको तीनों का कंबाइंड टाइम पता होता तो तीनों की एफिशिएंसी का सम करके तीनों के टाइम से मल्टीप्लाई टोटल वर्क। ठीक है, आई थिंक सभी को क्लियर हो गया होगा ये बात। तो आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने और इस सवाल का आंसर क्या बनेगा। सवाल आपसे ये बोल रहा है कि A is thrice as efficient as B. A start working and after 4 days he was replaced by B. B then worked for 15 days and left. If A and B together finish 75% of the total work in how many days B alone can finish the पूरा काम। होल वर्क मतलब पूरा काम करना। ठीक है, कौन करेगा? बी करेगा। कितने टाइम में करेगा ये आपको बताना है। अच्छा सवाल है ये, है ना, मतलब डायरेक्ट एलसीएम से नहीं बनेगा, आपके कॉन्सेप्ट से बनेगा। कैसे बनेगा? कॉन्सेप्ट से बनेगा। और कॉन्सेप्ट तो सर हमारे स्ट्रांग हो ही रहे, कॉन्सेप्ट तो स्ट्रांग हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो आ जाओ देखते हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ा ले अब हम लोग, बढ़ाना चाहिए वैसे स्पीड यार, अभी तक पंद्रह क्वेश्चन हो जाने चाहिए, नौवीं क्वेश्चन हुए। ठीक है, सुनो ध्यान से। A is thrice efficient as B, A का जो एफिशिएंसी है बी से तीन गुना है, मतलब ये एफिशिएंसी का रेशियो हो जाएगा तीन और एक, इनकी एफिशिएंसी, इनकी ए एंड बी की एफिशिएंसी का रेशियो। सवाल तो खत्म हो गया, मैंने यही तो बताया था आपसे कि एफिशिएंसी निकालना है, वो आपको पता है, क्वेश्चन खत्म। अब देखो सवाल क्या बोल रहा है, ए ने चार दिन काम किया, ठीक है सर, इसने चार दिन काम किया तो उसको चार से मल्टीप्लाई कर। बी ने कितने दिन काम किया, ए छोड़कर गया और बी ने रिप्लेस करके बी ने पंद्रह दिन काम किया। इसका मतलब ए ने अगर चार दिन तीन की एफिशिएंसी से काम किया तो बारह यूनिट काम ए ने किया है और पंद्रह दिन में एक की एफिशिएंसी से पंद्रह यूनिट काम बी ने किया है। दोनों ने मिलकर जो काम किया है वो दोनों ने मिलकर किया है सत्ताईस यूनिट काम, और जबकि सवाल बोल रहा है इन्होंने सत्ताईस यूनिट काम नहीं किया है, कितना किया है, सेवेंटी फाइव परसेंट।
75% का मतलब होता है दोस्त थ्री बाय फोर्थ। इन्होंने दोनों ने मिलकर थ्री फोर्थ काम किया है सत्ताईस दिनों में। एक यूनिट मतलब हंड्रेड परसेंट काम करने में कितना टाइम लगेगा? तीन से कैंसिल किया नौ, नौ चौक छत्तीस, तो छत्तीस दिनों में पूरा काम खत्म हो जाएगा अगर ए और बी मिलकर करेंगे। क्या ये बात क्लियर है? ए और बी मिलकर पूरा काम करते हैं तो छत्तीस दिनों में कंप्लीट हो जाता है। अब दोनों मिलकर अगर करते हैं तो छत्तीस दिनों में होता है। इसका मतलब क्या हुआ भाई कि टोटल जो काम करते हैं दोनों मिलकर चार के हिसाब से छत्तीस दिनों में काम खत्म करते हैं। That is your total work. और ये पूरा काम बी अकेला करना चाहता है। बी जिसकी मासूम की एफिशिएंसी कितनी है यार, ये तो बहुत कम है। अब क्या बोल रहा है, A and B together finish seventy in how many days, B alone can finish the whole work. ये तो कुछ दिक्कत का कर दिया अपन ने। क्या बोला है, B then work for fifteen days and left. If A and B finish seventy five percent of work, seventy five percent मतलब थ्री बाय फोर, नौ चौक छत्तीस, अच्छा छत्तीस यूनिट तो टोटल काम होगा, I am sorry, छत्तीस यूनिट अपना टोटल काम हो जाएगा, मल्टीप्लाई नहीं करना है दोस्त, है ना। मतलब ये था ना सत्ताईस यूनिट सेवेंटी फाइव परसेंट का वैल्यू था, मतलब hundred percent total work, total work कितना बनेगा थर्टी सिक्स यूनिट। तो टोटल वर्क थर्टी सिक्स यूनिट है और ये थर्टी सिक्स यूनिट काम अगर बी अकेला करना चाहता है तो वन की एफिशिएंसी से करेगा और वन की एफिशिएंसी ये कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, thirty six. Option D is the right answer, option D सवाल का। मोहम्मद आयान का कहना है सर पाइप एंड सिस्टम, भाई पाइप एंड सिस्टम चल ही रहा है, ये जो चैप्टर चल रहा है टाइम एंड वो पाइप एंड सिस्टम को कवर करता वही चल रहा है। बस वहां पर क्या होगा, ए की जगह पाइप पी लिख देगा, बी की जगह पाइप क्यू लिख देगा, बस ये रहेगा। और इसके अलावा भी डिफरेंस होता है, केवल ये नहीं होता है, उसमें और भी डिफरेंस होता है जो कि हम लोग देखेंगे अगले सेशन में जब पाइप एंड सिस्टम पढ़ रहे होंगे। ठीक है, पाइप एंड सिस्टम चैप्टर पढ़ेंगे, वो चीज़ें आपको क्लियरली समझ में, ठीक, क्या डिफरेंस होता है। वैसे यार लास्ट सेशन में मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि आप लोगों को कमेंट करके ये बताना what is the difference between maths and quant. एक कमेंट आया केवल, बताओ, मतलब आप सीरियस नहीं लेते यार क्वेश्चन को ना। कभी भी कोई सवाल आपको मिलता है तो आपका कर्तव्य है कि ट्राई करेंगे उसका आंसर निकालना, सोचेंगे उसके बारे में, क्योंकि क्या होगा ना, वो सवाल मैंने केवल इसीलिए पूछा था कि हो सकता है आप जब पीओ का एग्जाम क्रैक कर ले, आप इंटरव्यू में जाए तो वहाँ पर ऐसा सवाल पूछ लिया जाए, या कभी आप पढ़ रहे हो तो कभी आपके पापा ने ही आपसे पूछ लिया कि बेटा बचपन में तो हम मैथ्स पढ़ते थे, ये क्वांट क्या चीज़ है, पूछ सकते हैं ना, तो क्या जवाब दोगे आप लोग? इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जिन्होंने नहीं बताया what is the basic difference between maths and quant, maths और क्वांट में बेसिक क्या डिफरेंस होता है। एक कमेंट आया था, बहुत प्यारा कमेंट था वो और एकदम करेक्ट भी था वो, बट आप लोगों को बताना है। इस सवाल का आंसर बताओ क्या बनेगा। A C is hundred percent more efficient than B. A alone can complete a piece of work in nine days and B and C together can complete same work in two two by three days. अच्छा जी, find what portion of work will be completed if A and B work together for four days. मतलब ए और बी दोनों साथ में मिलकर चार दिन काम करते तो कितना काम कंप्लीट हो जाता है, ये आपको बता।
सर बताइए ना डिफरेंस, मैं बता देता पक्का। अगर आप लोग ट्राई भी करते ना, वहाँ कमेंट के नीचे ये भी लिख देते सर नहीं पता है, तो भी डिफरेंस आज क्लास में बताता हूँ, बट वहाँ पर कोई रिस्पॉन्स ही नहीं था आपका। C is 100% more efficient than B. A alone can complete a piece of work in 9 days and B and C together can complete the same work in 2 2 by 3 days. Find what portion of work will be completed if A and B work together for 4. C जो है वो B से 100% तेज है। 100% तेज होने का मतलब ये अगर एक होगा तो ये दो हो जाएगा, ठीक है। A alone can complete the piece of work in 9 days. भाई ए काम करेगा तो 9 दिनों में करेगा, ये खतरनाक चीज़ है यार, ठीक है, इसको इधर ले जाते हैं। ए बोल रहा है कि मैं तो अकेला 9 दिनों में कर लेता हूँ, जबकि बी और सी बोल रहे हैं कि हम दोनों मिलकर करते हैं तो टू टू बाय थ्री मतलब तीन दूना छः, छः और दो आठ बट्टा तीन लगे। भाई एलसीएम लेना है, एलसीएम में केवल डिनोमिनेटर को देखो, 9 और 8, न्यूमरेटर को देखो, मतलब 9 और 8 का एलसीएम कितना हो जाएगा 72, 72 को 9 से डिवाइड किया 8, 8 से डिवाइड किया 9 थ्री जा 27। अब देखो भाई ये तो क्लियर है कि ए अकेला 8 यूनिट काम करता है और बी और सी की एफिशिएंसी का रेशियो टोटल 27 है, बट रेशियो कितना है 2 और 1 का है, 2 और 1 का मतलब बी 9 करेगा तो सी 18 करेगा, 2 और 1 के रेशियो में ब्रेक कर दिया हम लोगों ने। अब आपसे बोला गया है कि ए और बी मिलकर 4 दिनों में कितना काम करते हैं। ए और बी मिलकर 9 और 7, 9 और 8 कितना हो जाएगा 17, और 17 चौक कितना होता है 68, 68 ही होता है ना। ये दोनों मिलकर एक दिन में 17 यूनिट काम करते हैं तो 4 दिनों में करेंगे 17 इंटू चार डिवाइड बाय 36, तो इन्होंने जो पोर्शन ऑफ वर्क कंप्लीट किया है वो कितना किया है सेवनटीन बाई एटीन, सत्रह बट्टे अठारह, option number E, option E सवाल का सही आंसर। तो क्वांट में बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट होता है, फॉर्मूला नेसेसरी नहीं है। मनीषा एकदम करेक्ट बात है आपकी, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा अपना भोजपुरी, मुझे क्वेश्चन नहीं बनता है, कोई बात नहीं अपना। देखो उसके लिए सिंपल सी बात है कि आपको ना सुबह जल्दी उठना है, आपके जो डेली काम है वो ख़त्म कर देना है, उसके बाद सिस्टमेटिक तरीके से क्लास अटेंड करना है, क्लास अटेंड करने के बाद प्रैक्टिस करना है, क्वेश्चन बनने लगे, ठीक है। देखो सिर्फ ये कहने से मेरे से क्वेश्चन नहीं बनता है, मेरे से क्वेश्चन नहीं बनता है, मैथ्स नहीं समझ में आता है, मैथ्स बनेगा नहीं, सब बहुत टफ लगता है, केवल कहते रहोगे ना वो आपको उतना ही डराएगा। आपका एफर्ट ज़्यादा होना चाहिए, आप जब तक जो काम कर रहे हो उसमें एफर्ट डालेंगे नहीं तो कैसे बनेगा, ठीक है। और यकीन मानो अगर आप अपना एफर्ट डालने लगते हो, मेहनत करने लगते हो, रिजल्ट भी बहुत शानदार मिलता है। मतलब पता है क्या होगा आपको ना, मैथ्स किए बिना रहा नहीं जाएगा, एक टाइम ऐसा भी आ जाएगा, बट उसके लिए आपको मेहनत करनी।
मैंने पहले भी आपसे बोला है कि किसी भी काम को स्टार्ट करते तो स्टार्टिंग थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, स्टार्टिंग में थोड़ी परेशानी होती है, आई नो, आप भी जानते हैं इस बात को, बट जब आप स्टार्टिंग वाला फेज से आगे निकल जाते तो मज़ा आने लगता है। वही चीज़ आपको सीख, ठीक है। कभी भी किसी चीज़ से डरो मत, नॉट ओनली क्वांट, आप रीजनिंग भी कर रहे हो, इंग्लिश भी पढ़ रहे हो, जीए भी पढ़ रहे हो, डरो मत यार। अगर नहीं बनता ना ट्राई करो, फिर नहीं बनता फिर ट्राई करो। स्टार्टिंग में स्ट्रगल रहेगा कुछ दिनों का, बट उसके बाद मज़ा आने लगेगा। और जिस दिन मज़ा आने लगा ना तो आपका इंटरेस्ट बनने लग गया, और इंटरेस्ट बनने लग गया सब्जेक्ट सारे ईजी लगने लग जाए, ठीक है, ओके। तो गौरव मॉर्निंग में कौन सी क्लास होती है? गोल की क्लास मॉर्निंग में होगी। चलिए दोस्तों, तो ये था आज का अपना सेशन जिसमें हमने time and work के टोटल दस क्वेश्चन तो कंप्लीट किए, बट उससे बेहतर तरीके से कॉन्सेप्ट को समझा। कॉन्सेप्ट में दिक्कत तो नहीं होगी किसी को, बस हमारा जो मेन फोकस होना चाहिए वो कहाँ पर होना चाहिए सर? यहाँ पर, ये एफिशिएंसी के ऊपर होना चाहिए। एफिशिएंसी आपका अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए, एफिशिएंसी क्लियर तो काम खत्म हो जाएगा। अब इसके अलावा मैंने जो कॉन्सेप्ट था ग्रुप वाला वो भी आपको बता दिया है कि नंबर ऑफ पर्सन्स आते हैं, क्वेश्चन बनाना है तो क्या करेंगे। एक और चीज़ हम लोगों की थी वो थी सर कि थोड़ा सा एफिशिएंसी के साथ अगर हम लोग बात करें कैपेसिटी की, या एफिशिएंसी के साथ बात करें फ्लो रेट की, तो ये फ्लो रेट क्या बला है, कैपेसिटी क्या बला है, तो इसको समझने के लिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में पाइप एंड सिस्टम के साथ। तो पाइप एंड सिस्टम में मैं आपको बताने वाला हूँ what is flow rate, flow rate क्या होता है, कैपेसिटी क्या होती है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, और जब वो चीज़ भी क्लियर हो जाएगी तो ये दोनों चैप्टर आपके कंप्लीट हो जाएंगे। देखिए अभी आपका ना बेसिक कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से कंप्लीट हो रहा है, आपको जो टफ लेवल के क्वेश्चन करना है उसके लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, बट मैं ट्राई कर रहा हूँ कि एक बार ये कॉन्सेप्ट आपका स्ट्रांग हो गया ना, क्वेश्चन कितना भी टफ हो आप बना लेंगे। क्वेश्चन टफ कैसे बनता है सर? लैंग्वेज पर, उसका लैंग्वेज टफ हो जाता है, कैलकुलेशन थोड़ा टफ हो जाता है, कॉन्सेप्ट दो तीन एक साथ लग जाते हैं तो क्वेश्चन टफ हो जाता है। तो आपका कैलकुलेशन तो स्ट्रांग हो ही रहा है, प्रैक्टिस करेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर यहाँ पर हो रहा है, ठीक है, सारी चीज़ समझ में आ रही है। हाँ, लैंग्वेज वाली चीज़ें वो प्रैक्टिस से अपने आप ठीक हो जाएगी, सारी चीज़ें सही हो जाएगी, ठीक है। चलो प्लेलिस्ट में डालो आपका ऑल वीडियो, हाँ बना रखा है उदाबा, प्लेलिस्ट की नहीं। आप लोग क्या करेंगे, सुनो मेरी बात को ध्यान से, अगर आप सेशन का कंप्लीट पीडीएफ नोट्स चाहते हैं, आप चाहते हैं कि सर सारा सब कुछ सिस्टमेटिक तरीके से मिल जाए, तो PW का ऐप डाउनलोड करो, अभी करो, ठीक है। PW का एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर लो। अब डाउनलोड करने के बाद जब एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाए, कैटेगरी में बैंकिंग कैटेगरी सेलेक्ट करना है। क्या सेलेक्ट करना है? कैटेगरी आपका बैंकिंग कैटेगरी होगा, और बैंकिंग कैटेगरी में आप लोगों को प्रतिज्ञा, मतलब जो अभी बैच चल रहा है वो वाला सारे क्लासेस मिल जाएंगे, सारे क्लासेस के नोट्स मिल जाएंगे, पीडीएफ मिल जाएंगे, और इस आपको प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसके बाद एक और बैच दिख रहा होगा वहां पर गोल, गोल वो है जो फाउंडेशन बेस स्टार्ट हुआ है, जो दो घंटे रेगुलर चल रहा है सुबह, तो आप ये वाले बैच में भी इनरोल कर सकते हैं। दोनों बैच में एनरोल करेंगे सर पैसा देना है नहीं देना है, ठीक है। अगर देना है फिर भी आपकी इच्छा है कि नहीं सर पेड बैच ही चाहिए तो पैसा दे देना वहाँ पर, ठीक है। वैसे नहीं लेगा पैसा, जीरो रुपये देकर रखा है। तो प्रतिज्ञा वाले बैच में एनरोल कर लेना, गोल वाली बैच में एनरोल कर लेना। एनरोल कर लोगे तो पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, सारे क्लासेस सिस्टमेटिक तरीके से मिल जाएंगे, ठीक है। और आप वहीं पर पढ़ना स्टार्ट कर दोगे क्योंकि सारी चीज़ें मिल जाती हैं वहाँ, प्रैक्टिस सेट मिल जाता है, पीडीएफ आपको क्लास में अभी जिस तरीके से हमने पढ़ा है ना इसी तरीके से आपको पूरा का पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, ये लिखा हुआ भी मिल जाएगा वहाँ पर आपको, ठीक है। ओके क्लियर। सर गोल बेस में ये सारा चैप्टर रिपीट होगा ना एंजल? गोल बेस में ना अपन और ज़्यादा चीज़ें करेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे ना कि सर अभी टफ लेवल के क्वेश्चन नहीं देखे हम लोगों ने। गोल बेस का मेन मोटिव है वहाँ पर टफ क्वेश्चन भी होंगे, और सर हमने ग्रुप वाले क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं की है, ग्रुप वाले क्वेश्चन भी होंगे। मतलब गोल मैच का मेन मकसद है गोल, आपका गोल पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाए, ठीक है। प्रतिज्ञा में हम लोग कॉन्सेप्ट पूरे अच्छे से कर रहे हैं, वहाँ पर प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा होंगे, लेवल ज़्यादा होगा, ठीक है। गोल में हम लोग स्टार्ट बेसिक से ही करेंगे बट लेवल अब तक ले जाएंगे और सारी चीज़ें कंप्लीट, ठीक है। चलिए आज के सेशन को फिर हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। शाम को छः बजे आपका SBI PO का एक्सपेक्टेड पेपर स्टार्ट होने वाला है, वो वहाँ पर आप मिलेंगे, ठीक है। तब तक के लिए ध्यान रखेंगे। बेसिक था फट से बन जाते क्वेश्चन, घुमा के दिए तो माइंड ही नहीं चलता सर, ऐसा क्यों? क्योंकि प्रैक्टिस की कमी है कोहिर, केवल प्रैक्टिस की कमी है। आपका माइंड घूम जाता है क्योंकि एग्जामिनर आपको घुमाना चाहता है। जब आप प्रैक्टिस कर लोगे ना, आप समझ जाओगे कि ये घुमा रहा है, वहाँ घूमोगे नहीं आप लोग। तो जरूरत है केवल प्रैक्टिस की, ठीक है। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, bye bye, take care.